तमिलनाडु में बिहार के प्रवासी मजदूरों पर हमले के fake video और खबरें वायरल करने का मामला तूल पकड़ चुका है। Bihar Police ने इस मामले में कार्रवाई करते हुए यूट्यूबर मनीष कश्यप के खिलाफ एफआईआर दर्ज की है। एफआईआर के बाद से मनीष कश्यप पर गिरफ्तारी की तलवार लटकी हुई है। इस बीच Twitter पर कुछ वीडियोस वायरल हो रहे हैं। इनके आधार पर आरोप लग रहा है कि मनीष कश्यप ने तमिलनाडु में बिहारी मजदूरों पर हमले के दावे को सही साबित करने के लिए स्क्रिप्टेड वीडियो शेयर किए थे। मनीष के Twitter हैंडल से एक के बाद एक पोस्ट किए जा रहे हैं। बुधवार 8 मार्च को भी उनके Twitter अकाउंट से एक पोस्ट किया गया। इसमें प्रवासी मजदूरों के लिए आवाज उठाने की बात दोहराते हुए बिहार सरकार को घेरा गया। ट्वीट में लिखा था, तेजस्वी यादव जी चश्मा हटाकर इस फोटो को देखिए, मजदूरों के चेहरे पर घाव हैं। जिस मीडिया ने रिकॉर्डिंग की है उसका मोबाइल नंबर भी है, एक बार बात करके तो देखिए, क्या पता आप झूठ बोल रहे हैं और मजदूर सच में तमिलनाडु में परेशान हों। मनीष ने आगे लिखा कि मजदूरों को तमिलनाडु में जो मार पड़ी है वो सच है कि झूठ, इसकी जानकारी तो सरकार और प्रशासन ही देगा, लेकिन बिहारी मजदूर राज्य से बाहर जाकर मार खाते हैं, भगाए जाते हैं, इसके लिए दोषी सरकार ही है। मनीष ने तेजस्वी यादव पर आरोप लगाते हुए लिखा, तेजस्वी यादव जी शायद भाषण में झूठ बोलते बोलते आप लोगों को झूठ सुनने की आदत हो गई है, इसलिए मनीष कश्यप का सच आप लोगों को झूठ लगा। मैं बिहार के मजदूर और गरीबों के बारे में झूठ नहीं फैलाता हूं, बल्कि उनकी सच्चाई दिखाता हूं और उस सच को आप लोग देखना नहीं चाहते। बिहार के मजदूरों पर तमिलनाडु में हमले की बात करने वाले मनीष कश्यप पर fake video फैलाने के आरोप लगे हैं। मनीष कश्यप के ट्वीट को कोट रीट्वीट करते हुए तमिलनाडु पुलिस ने कानूनी कार्रवाई की बात कही है। तमिलनाडु पुलिस ने लिखा, आप हर बार हर किसी को धोखा नहीं दे सकते, कृपया इस वीडियो को देखें। ये घटना तमिलनाडु में नहीं हुई थी, ये पूरी तरह से स्क्रिप्टेड है, कृपया तथ्यों की पुष्टि करें और फिर ट्वीट करें। अलीशान जाफरी नाम के एक पत्रकार ने पोस्ट करते हुए कथित fake video की जानकारी दी। उन्होंने जो वीडियो पोस्ट किया उसमें मजदूर बनकर बैठे दो लोग वीडियो शुरू होने से पहले हंसते हुए नजर आ रहे हैं। अलीशान ने मनीष पर प्रोपेगेंडा फैलाने के आरोप भी लगाए। एक और ट्वीट शेयर करते हुए अलीशान ने लिखा कि जिस चैनल पर यह वीडियो दिखाया गया वो प्रोपेगेंडा कंटेंट से भरा पड़ा है। उनके मुताबिक एक वीडियो में 50 लोगों के मारे जाने की बात कही गई है जो कि झूठ है। वहीं चंदन नाम के एक Twitter यूजर ने बुधवार देर रात दो वीडियोस के स्क्रीनशॉट Twitter पर शेयर की। उन्होंने बताया, पहला वीडियो दो दिन पहले डाला गया था, स्क्रीनशॉट में देखें इसमें गमछा डाला हुआ व्यक्ति पीड़ित है। दूसरा वीडियो चौदह घंटे पहले का है, इसमें वही पीड़ित एंकर बना हुआ है। तीस घंटे में पीड़ित की चोट भी सही हो गई और वो एंकर भी बन गया। इस सबके बीच मनीष कश्यप ने बिहार के मजदूरों पर हमले की जांच के लिए एक स्वतंत्र कमेटी बनाने की बात कही। उन्होंने ट्वीट कर लिखा, एक स्वतंत्र कमेटी बनाकर बिहारी मजदूर जो बिहार के बाहर कमाते हैं उनकी दयनीय स्थिति का पता लगाया जाए, फिर पता चलेगा कि मेरे ऊपर जो एफआईआर हुई है वो सही है या गलत। मनीष ने आगे लिखा कि स्वतंत्र कमेटी में पक्ष और विपक्ष के नेता, बिहार के समाज सेवी, पत्रकार, वकील, रिटायर्ड आईएएस और आईपीएस अधिकारी और रिटायर्ड जज होने चाहिए। इस मामले की जांच में लगी Bihar Police की एक शाखा ईओयू के पुलिस अधिकारियों ने बताया था कि कुल तीस fake videos और सोशल मीडिया पोस्ट का पता लगा है। पुलिस ने इन वीडियोस को हटाने के लिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को भी नोटिस जारी किए हैं। Facebook को नौ नोटिस दिए गए हैं, Twitter और यूट्यूब को पंद्रह पंद्रह नोटिस जारी किए गए हैं। वहीं तीन नोटिस जीमेल को भी भेजे गए। पीटीआई की खबर के मुताबिक ईओयू की दस लोगों की टीम इस मामले की जांच में जुटी हुई है। अधिकारियों ने मामले में सख्त कार्रवाई करने की बात कही है। Bihar सरकार ने चार अधिकारियों की एक टीम Tamil Nadu भी भेजी है, जो इसी मामले की जांच में लगे वहां के अधिकारियों की मदद करेगी। आपके लिए तमाम जानकारी इकट्ठा की है हमारे साथी प्रशांत ने। मेरा नाम दिव्यांशी सुमराव है। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।